ओम शान्ती आज बाबा के 27 तारिके महवाक्य हैं आज बाबा ने कहा मीठे बच्चे रुखानी सर्जन तुम्हें ज्ञान योग की फस क्लास वंडरफुल खुराक खिलाते हैं यही रुखानी खुराक एक दोको खिलाते सबकी खादरी करते रहू प्रश्न बाबा ने पूछ विश्व का राज्य भाग्य लेने के लिए कौन सी एक मेहनत करो पक्की पक्की आदत डालो बाबा ने कहा ग्यान के तीसरे नेतर से अकाल तक तरनशीन आत्मा भाई को देखने की मेहनत करो भाई भाई समझ सभी को ग्यान दो पहले खुद को आत्मा समझ फिर भाईयों को स इसी आदत से शरीर का भान निकल जाएगा, माया के तुफान वबुरे संकल्प भी नहीं आएंगे, दूसरों को ग्यान का तीर भी अच्छा लगेगा, ओम शान्ति, ग्यान का तीसरा नेत्र देने वाला रुहानी बाप बैठ रुहानी बच्चों को समझाते हैं, ग्यान का त तुम बच्चों को ग्यान का तीसरा नेत्र मिला है, तुम जानते हो अभी यह पुरानी दुनिया बदलने वाली है, बिचारे मनुष्य नहीं जानते कि कौन बदलाने वाला है और कैसे बदलाते हैं, क्योंकि उन्हों को ग्यान का तीसरा नेत्र ही नहीं है, तुम बच्चो को अभी ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है जिससे तुम स्रिष्टी के आदी मत्य अंत को जान गए हो यह है ज्ञान की सेक्रिन सेक्रिन की एक बूंध भी कितनी मीठी होती है ज्ञान का एक ही अक्षर है मन मनाभव अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो बाप शांती धाम औ तो बच्चों को कितनी खुशी रहनी चाहिए कहते भी हैं खुशी जैसी खुराक नहीं जो सदैव खुशी मौज में रहते हैं उनके लिए वह जैसे खुराक होती है 21 जनम मौज में रहने की यह जबर्दस खुराक है यही खुराक सदैव एक दो को खिलाते रहो तुम शिर बच्चे जानते हैं, बेहत का बाप द्वारा, हमको जीवन मुक्ती की खुराक मिलती है, सत्युक में भारत जीवन मुक्त था, पावन था, बाप बहुत बड़ी उची खुराक देते हैं, तब तो गायन है, अतिंद्रिय सुक पूछना हो, तो गोप गोपियों से पूछो, य यह ज्यान और योग की कितनी फर्स क्लास वंडरफुल खुराक है, और यह खुराक एक ही रुहानी सर्जन के पास है, और किसको इस खुराक का मालूम ही नहीं है, बाप कहते हैं, मीठे बच्चों, तुमारे लिए हतेली पर सौगात लेकर आया हूँ, मुक्ती जीवन मुक् कितना खुशी का पारा चड़ा रहना चाहिए, तुम जानते हो हमारा एक ही बाप, टीचर और सच्चा सच्चा सत्गुरु है, जो हमको अपने साथ ले चाते हैं, मोस्ट बिलवड बाप से विश्व की बास्षा ही मिलती है, यह कम बात है क्या, सदैव हर्षित रहना चाहि Godly student life is the best life, यह अभी काही गायन है, फिर नई दुनिया में भी तुम सदैव खुशिया मनाते रहेंगे, दुनिया नहीं जानती कि सच्ची सच्ची खुशिया कब मनाई जाएंगे, मनुष्यों को तो सत्यू का ज्यान ही नहीं है, तो यहां ही मनाते रहते हैं, परन्तो इस तमो परदान दुनिया में फुशी कहां से आई, यहां तो त्राही त्राही करते रहते हैं, कितना दुख की दुनिया है, पाप तुम बच्चों को कितना सहज रास्ता बताते हैं, गरस्त व्यवार में रहते कमलफूल समान रहो, धंदा दोरी आदी करते भी मुझे याद कर जैसे आशिक और माशुक होते हैं, वे तो एक दो को याद करते रहते हैं, वे उनका आशिक, वे उनका माशुक होता है, यहां यह बात नहीं है, यहां तो तुम सभी एक माशुक के जन्म जनमांतर से आशिक होकर रहते हो, बाप तुमारा आशिक नहीं बनता, तुम उस शुक को आने लिए याद करते आएगो, जब दुख जास्ती होता है तो जास्ती सिम्रन करते हैं, तब तो गायन भी है, दुख में सिम्रन सब करे, सुख में करे न कोई, इस समय बाप भी सरवशक्तिवान है, दिन प्रते दिन माया भी सरवशक्तिवान तमो प्रधान होती जा और साथ साथ दैवी गुडबी धारन करो, तो तुम लक्षमी नारायन बन जाएंगे। इस पढ़ाई में मुख्या बात है याद की। ओंच से ओंच बाप को बहुत प्यार सनेहे से याद करना चाहिए। वे बाप ही नई दुनिया स्थापन करने वाला है। बाप कहते हैं मै आया हूँ, तुम बच्चों को विश्व का मालिक बनाने। इसलिए अब मुझे याद करो तो तुमारे अनेक जन्मों के बाप कट जाएंगे। वतित पावन बाप को ही बुलाते हैं ना। अब बाप आए हैं तो जरूर पावन बनना पड़े। बाप दुख हरता सुख कर बरोबर सत्युग में पावन दुनिया थी, तो सभी सुखी थे। अब बाप पिर से कहते हैं बच्चे, चान्ती धाम और सुख धाम को याद करते रहो। अभी है संगम युग, खिवया तुमको इस पार से उस पार ले जाते हैं। नईया कोई एक नहीं, सारी दुनिया जै हमको पढ़ा रहे हैं। वह यह तो कब न सुना न पढ़ा। भगवान वाच्चे, मैं तुमको राजयोग सिखाता हूं। तुम रुहानी बच्चों को राजयोग सिखा रहा हूं। तो पूरी रीती सीखना चाहिए। दारना करनी चाहिए। पूरी रीती पढ़ना अपने को देखना चाहिए, मैं उत्तम हूँ, मध्यम हूँ या कनिष्ठ हूँ। बाप कहते हैं, अपने को देखो, मैं उच पद पाने के लाइक हूँ, रोहानी सर्विस करता हूँ, क्योंकि बाप कहते हैं, बच्चे सर्विसेबल बनो, फॉलो करो, मैं आया ही हूँ सर्विस के लिए, रोज सर्विस करता हूँ, इसलिए ही तो यह रत लिया है, इनका रत ब पढ़ जाता है, तो मैं इनमें बैट मुर्ली लिखता हूँ, मुख से तो बोल नहीं सकते, तो मैं लिख देता हूँ, ताकि बच्चों के लिए मुर्ली मिस ना हो, तो मैं भी सर्विस पर हूँ न? यह है रुभाणी सर्विस, बाप मीठे मीठे बच्चों को समझाते हैं बच्चे तुम भी बाप की सर्विस में लग जाओ On Godfatherly Service सारे विश्व का मालिक बाप ही तुमको विश्व का मालिक बनाने आएं हैं जो अच्छा पुर्शार्थ करते हैं उनको महावीर कहा जाता है देखा जाता है कौन महावीर आएं है जो अच्छा पुर्शार्थ करेंगे वो ही महावीर बनते हैं बाप का फर्मान है अपने को आत्मा समझ भाई भाई देखो इस शरीर को भूल जाओ बाबा भी इन शरीरों को नहीं देखते हैं बाप कहते हैं मैं आत्माओं को देखता हूँ बाकी यह तो ज्ञान है कि आत्मा शरीर बगेर बोल नहीं सकती मैं भी इस शरीर में आया हूँ लोन लिया हुआ है शरीर के साथ ही आत्मा पढ़ सकती है बाबा की बैठक यहां है यह है अकाल तक्त आत्मा अकाल मूरत है आत्मा कब छोटी बड़ी नहीं होती शरीर छोटा बड़ा होता है जो भी आत्माएं है उन सभी का तक्त या ब्रकुटी का बीच है शरीर तो सभी के भिन भिन होते है किसका अकाल तक्त पुरुष का होता है किसका अकाल तक्त इस्त्री का होता है किसका अकाल तक्त बच्चे का है बाप बैट बच्चों को रोहानी ड्रिल्स इकलाते है जब कोई से बात करो तो पहले अपने को आत्मा समझो हम आत्मा फलाने भाई से बात करते हैं बाप का पैगाम देते हैं इश्व बाबा को याद करो याद से ही जंक उदरनी है सोने में जब एलोई पढ़ती है तो सोने की वैल्यू ही कम हो जाती है तुम आत्माओं में भी जंक पढ़ने से वैल्यू लेस हो गए हो अब फिर पावन बनना है तुम आत्माओं को अब ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है उस नेत्र से अपने भाईयों को देखो भाई-भाई को देखने से करमिंद्रिया कभी चंचल नहीं होंगी राज्य भाग्य लेना है विश्व का मालिक बनना है तो यह मेनत करो भाई-भाई समझ सभी को ज्ञान दो तो फिर यह आदत पक्की हो जाएगी सच्चे सच्चे ब्रदर्स तुम सभी हो बाप भी उपर से आए हैं तुम भी आए हो बाप बच्चों सहित सर्विस कर रहे हैं सर्विस करने की बाप हिम्मत देते हैं हिम्मते मर्दा मददे खुदा तो यह प्रैक्टिस करनी है मैं आत्मा भाई को पढ़ाता हूँ आत्मा पढ़ती है ना इसको spiritual knowledge कहा जाता है जो रुहानी बाप से ही मिलती है संगम पर ही बाप आकर यह knowledge देते हैं कि अपने को आत्मा समझो तुम अशरीरी आये थे फिर यहां शरीर धारन कर तुमने 84 जनम पाट बजाया अब फिर वापिस चलना है इसलिए अपने को आत्मा समझ भाई-भाई की दृष्टी से देखना है या मेहनत करनी है अपनी मेहनत करनी है दूसरे से हमारा क्या जाता charity begins at home अर्थात पहले खुद को आत्मा समझ फिर भाईयों को समझाओ तो अच्छी रिती तीर लगेगा यह जोहर भरना है मेहनत करेंगे तब ही उच्पद पाएंगे पाप आये ही हैं फल देने के लिए तो मेहनत करनी पड़े कुछ सहन भी करना पड़ता है चुप हो जाएंगे ताली से ताली बजने से आवाज हो जाता है बच्चों को एक दो का कल्यान करना है बाप समझाते हैं बच्चे सदैव खुशी में रहना चाहते हो तो मन मनाभव अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो भाईयों आत्माओं की तरफ देखो भाईयों को भी यह नौलेज दो योग कराते हो तो भी अपने को आत्मा समझ बाईयों को देखते रहेंगे तो सर्विस अच्छी होगी बाबा ने कहा है भाईयों को समझाओ भाई सभी बाप से वर्सा लेते हैं यह रुहानी नौलेज एक ही बार तुम ब्रामन बच्चों को मिलती है तुम ब्रामन हो फिर देवता बनने वाले हो इस संगम युग को थोड़े ही छोड़ेंगे नहीं तो पार कैसे जाएंगे फूदेंगे थोड़े ही यह वंडरफुल संगम युग है तो बच्चों को रुहानी यात्रा पर रहने की आदत डालनी है तुम्हारे ही फाइदे की बात है बाप की सिक्षा भाईयों को देनी है बाप कहते हैं मैं तुम आत्माओं को ग्यान दे रहा हूँ आत्मा को ही देखता हूँ मनुश्य मनुश्य से बात करेंगे तो उनके मुख को देखेंगे न तुम आत्मा से बात करते हो तो आत्मा को ही देखना है भल शरीर द्वारा ज्यान देते हो परन्तो इसमें शरीर का भान तोर ना होता है तुम्हारी आत्मा समझती है परमात्मा बाप हमको ग्यान दे रहे हैं बाप भी कहते हैं आत्माओं को देखता हूँ आत्माई भी कहते हैं हम परमात्मा बाप को देख रहे हैं उनसे नौलिज ले रहे हैं इसको कहा जाता है spiritual ग्यान की लेंदें आत्मा की आत्मा के साथ आत्मा में ही ग्यान है, आत्मा को ही ग्यान देना है, यह जैसे जोहर है, तुम्हारे ग्यान में यह जोहर भर जाएगा, तो किसको भी समझाने से जट तीर लग जाएगा, पाप कहते हैं, प्रैक्टिस करके देखो, तीर लगता है न, यह नई आदत डालनी है, तो फिर शरीर का भान निकल जाएगा माया के तुफान कम आएंगे बुरे संकल्प नहीं आएंगे क्रिमिनल आई भी नहीं रहेगी हम आत्मा ने 84 का चक्र लगाया है अब नाटक पूरा होता है अब बाबा की याद में रहना है याद से ही तमो प्रदान से सतो प्रदान बन सतो प्रदान दुनिया के मालिक बन जाएंगे कितना सहज है बाब जानते हैं बच्चों को यह सिक्षा देना भी मेरा पाठ है कोई नई बात नहीं है हर पांच जार वर्षपाद हमको आना होता है मैं बधाय मान हूँ बच्चों को बैट समझाता हूँ मीठे बच्चे रुहानी याद की यात्रा में रहो तो अन्त मती सो गती हो जाएगी यह अन्त काल है न मामे कम याद करो तो तुम्हारी सद्गती हो जाएगी यह देही अविमानी बनने की सिक्षा एक इबार तुम बच्चों को मिलती है इतना वंडरफुल ग्यान है बाबा वंडरफुल है तो बाबा का ग्यान भी वंडरफुल है कब कोई बता न सके अभी वापिस चलना है इसलिए बाब कहते हैं मीठे बच्चों यह प्रैक्टिस करो अपने को आत्मा समझ आत्मा को ग्यान दो तीसरे नेतर से भाई भाई को देखना है यही बड़ी मेहनत है अच्छा मीठे मीठे सिक्षे लदे बच्चों प्रती माद पिता बाप तादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप तादा को याद प्यार गुड मॉनिंग नमस्ते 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 जी दाड़ना के लिए मुख्य सार है जैसे बाप बच्चों की रुखानी सर्विस पर आएं है ऐसे बाप को फॉलो कर रूहानी सर्विस करनी है बाप के डारेक्शन पर चल खुशी की खुराख खानी और खिलानी है कोई उल्टी सुल्टी बात बोले तो चुप रहना है मुख की ताली नहीं बजानी है, सेहन करना है बरदान है, द्रड़ता की शक्ती से मन वुद्धी की हो, सीट पर सेट करने वाले सहज योगी भव बच्चों का बाप से प्यार है, इसलिए याद में शक्ति शाली होकर बैठने का, चलने का, सेवा करने का अटेंशन बहुत देते हैं लेकिन मन पर अगर पूरा कंट्रोल नहीं है, मन ओर्डर में नहीं है, तो थोड़ा टाइम अच्छा बैठते हैं, फिर हिलना डुलना शुरू कर देते हैं कभी सेट होते, कभी अपसेट, लेकिन एकागरता की वद्रिड़ता की शक्ति से मन बुद्धी को एकर स्थिती की सीट पर सेट कर दो, तो सहज योगी बन जाएंगे स्लोगन है, जो भी शक्तियां हैं, उन्हें समय पर यूज करो, तो बहुत अच्छे-च्छे अनुभव होंगे अव्यक्त साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिष्टा स्थिती का अनुभव करने के लिए आज का अभ्यास है अब हर एक ब्राह्मन, रह्मा बापसमान, चैतन्य चित्र बने, लाइट और माइट हाउस की जागी बने संकल्प शक्ति का साइलेंस का भाषन तयार कर, कर्मातित डबल लाइट फरिष्टा स्थेज पर, वर्दानी मूरत का पार्ट बजाए तब संपूनता समीब आएगी, उस कर्मातित स्टेज के आधार पर, जिसके प्रती जो संकल्प करेंगे, उसके पास वह संकल्प पहुंच जाएगा अच्छा, ओम, शान्त